हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवन का science. chapter 1 हम पढ़ रहे थे। इस चैप्टर का नाम है जल और जंगल। इस चैप्टर का पार्ट वन का वीडियो अपलोड हो चुका है। आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर वीडियो के एंड स्क्रीन पर, यानी कि वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन पर आपको वो वीडियो दिख जाएगा, तो आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। और प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज़ अवेलेबल होते हैं। अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो सारा वीडियो प्लेलिस्ट में अवेलेबल होता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। पिछले वीडियो में हमने पेज नंबर थर्टीन तक पढ़ा था। आज के वीडियो में हम आगे पढ़ेंगे एंड इसमें दिए हुए क्वेश्चंस को भी हम सॉल्व करेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे वन में खाद्य श्रृंखला के बारे में, ठीक है। खाद्य श्रृंखला क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है अपने स्वपोषी, परपोषी और मृतपोषियों के बारे में पढ़ा है। स्वपोषी क्या होता है? और स्वपोषी मतलब जो कि अपना भोजन खुद से ही बनाता है। परपोषी, परपोषी मतलब जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर आश्रित रहता है, ठीक है। मृतपोषी का मतलब होता है वैसे जंतु, वैसे पशु जो कि मरे हुए जानवरों पर ही आश्रित होता है, या फिर ऐसा कोई भी जीव, ऐसा कोई भी जंतु जो कि मरे हुए जीव जंतुओं पर आश्रित होता है, तो उसको हम मृतपोषी कहते हैं, ठीक है। स्वपोषी हो गया जो कि खुद से अपना भोजन बनाता है। परपोषी हो गया जो कि अपने भोजन के लिए किसी और पर निर्भर रहता है। और मृतपोषी के बारे में मैंने आपको बताया। तो आगे बढ़ते हैं। आपने यह भी जान लिया है कि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो पौधे क्या हैं? स्वपोषी हैं। और सभी जीव जो मांसाहारी, शाकाहारी या सर्वाहारी अंततः पौधे हैं पर ही निर्भर करते हैं। मांसाहारी क्या होता है? जो कि मांस खाते हैं। शाकाहारी मतलब जो सिर्फ साग सब्जी खाते हैं, ठीक है, हरी पत्तियाँ साग सब्जी वगैरह खाते हैं, उसको शाकाहारी कहते हैं। सर्वाहारी जो कि मांस और साग सब्जियाँ सब सब खाते हैं, तो उसको हम कहते हैं सर्वाहारी। अब आगे है, जो जीव पौधों को भोजन के रूप में खाते हैं उन्हें अन्य जीव द्वारा भोजन के रूप में खा खाया जाता है और यह क्रम चलता रहता है। देखिए यहाँ पे खाद्य श्रृंखला दिया गया है, ठीक है। ये जो कीट होता है, कीट पतंग, ये पौधों को खाते हैं, छोटे छोटे पौधों को खाते हैं। और कीट पतंगों को कौन खाता है? मेढक। मेढक को कौन खाता है? सांप। सांप को कौन खाता है? गरुड़। यहाँ पे लिखा हुआ भी है, उदाहरण के लिए मेढक छोटे छोटे कीट खा जाते हैं, मेढक को सांप खा जाता है और सांप को गरुड़ खा जाता है, ठीक है। और इसी तरह से ये खाद्य श्रृंखला चलता रहता है। अगर इसमें से हम एक को भी हटा देंगे तो पूरा खाद्य श्रृंखला खराब हो जाएगा, ठीक है। अगर इसमें से कोई भी जीव, कोई भी एक जीव हट जाएगा तो खाद्य श्रृंखला खराब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे है, इसी क्रम को ही खाद्य श्रृंखला कहते हैं, जो क्रम अभी अभी हमने देखा। यहाँ पे लिखा हुआ है घास, कीट, मेढक, सांप, गरुड़, यानी कीट घास खाता है, मेढक कीट को खाता है, सांप मेढक को खाता है और गरुड़ सांप को खाता है। उसी तरह हिरण घास खाता है और हिरण को बाघ खाता है। तो यही खाद्य श्रृंखला है, इसी को हम कहते हैं खाद्य श्रृंखला। वन में अनेक खाद्य श्रृंखलाएं पाई जाती है, सभी में परस्पर संबंध होते हैं। यह सब मिलकर खाद्य श्रृंखला के रूप में होते हैं। यदि खाद्य श्रृंखला के किसी एक श्रृंखला में कोई विघ्न पड़े तो सभी श्रृंखला प्रभावित हो जाएगी, हो जाती है। ठीक है, यदि हम वन के किसी एक घटक यथा पेड़ को हटा लें तो इससे जंगल के अन्य घटक प्रभावित होगी एवं पूरी व्यवस्था टूट जाएगी, मतलब कि पूरा खाद्य श्रृंखला खराब हो जाएगा। अब क्या है, वन की मिट्टी। अभी हमने खाद्य श्रृंखला के बारे में पढ़ा, अब हम वन की मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे है, आपने पिछले अध्याय में जान लिया है कि मिट्टी की ऊपरी परत में ह्यूमस होता है। ह्यूमस क्या होता है, चलिए पढ़ते हैं। इसकी मात्रा जंगल की मिट्टी की ऊपरी परत में प्रचुर होती है। क्यों? आप जंगलों में या सघन आम तथा लीची के बगीचों में ढेर सारी सूखी पत्तियां जमीन पर परत के रूप में देख सकते हैं। इन पर छोटे-छोटे जीव देखे जा सकते हैं जो इन पत्तियों, घास फूस को सड़ाकर ह्यूमस बनाने में सहायक होते हैं। छोटे-छोटे जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो उन पत्तियों को सड़ाकर क्या करते हैं, ह्यूमस बनाते हैं। और ह्यूमस क्या करता है वो भी इसमें दिया गया है। देखिए, कुछ जीव इतने छोटे होते हैं जिन्हें हम लेंस या माइक्रोस्कोप की सहायता से ही देख सकते हैं। ऐसे जीव को सूक्ष्म जीव कहते हैं। ठीक है, ये सूक्ष्म जीव अपघटक कहलाते हैं। वैसा सूक्ष्म जीव जो कि पत्तियों को सड़ाकर गलाकर ह्यूमस बनाता है, उन सूक्ष्म जीवों को हम कहते हैं अपघटक। सूखी पत्तियों के नीचे ह्यूमस की परत देखी जा सकती है। मरे हुए जीव जंतु भी अपघटित होकर ह्यूमस में परिवर्तित होते हैं। जीव जंतु भी अपघटित होकर ह्यूमस बनाते हैं और अंततः पौधों में पोषण में सहायक होते हैं, जिससे खाद्य श्रृंखला भी पूरी होती है। साथ ही पोषण का चक्र भी पूरा होता है। ह्यूमस क्या करता है? ह्यूमस पेड़ पौधों को पोषण देता है। अब यहाँ पर एक चक्र दिया गया है, पादप, ऑक्सीजन, जंतु, कार्बन डाइऑक्साइड, फिर पादप, ऑक्सीजन, जंतु और कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये चक्र कैसे है? वनों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के कारण ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन वायुमंडल में बना रहता है। पादप का मतलब क्या हो गया? पेड़ पौधे। पेड़ पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं और फिर वही ऑक्सीजन जीव जंतु लेते हैं, फिर जीव जंतु कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं और वही कार्बन डाइऑक्साइड फिर पेड़ पौधे लेते हैं। तो ये चक्र चलता रहता है।
पेड़ पौधे रात के टाइम में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ये इसमें एक श्रृंखला दिया गया है। देखिए, पेड़ पौधे दिन के टाइम में क्या करते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, फिर वो ऑक्सीजन जीव जंतुओं के द्वारा, मनुष्यों के द्वारा लिया जाता है सांस के रूप में। फिर जीव जंतु कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जो कि पादप यानी कि पेड़ पौधे ग्रहण करते हैं। लेकिन रात के समय में पादप जो होते हैं, पेड़ पौधे जो होते हैं, वो ऑक्सीजन अपने अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। और उसी तरह जीव जंतु रात के टाइम में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो इसमें एक चक्र दिया गया है, ठीक है, ये एक पूरा चक्र है, ये चक्र चलता रहता है। हमने जल चक्र के बारे में जान लिया है। वृक्ष अपने जड़ से जल अवशोषित करते हैं और जलवाष्प के रूप में जल निर्मुक्त करते हैं। ये सब हमने पिछले पार्ट में पढ़ा है। आप इस वीडियो को देखने से पहले पिछला पार्ट जरूर देख लीजिएगा। वन जीव जंतुओं को आश्रय, आश्रय मतलब रहने का जगह, और भोजन तथा पोषण प्रदान करने के साथ साथ नए पादपों को पनपने और वृद्धि करने के अवसर प्रदान करते हैं। आपने वर्षा के दिनों में गोबर तथा सड़ी गली वस्तुओं पर अंकुरित बीजों को पनपते देखा होगा। वन शाकाहारियों के लिए अत्यधिक भोजन की व्यवस्था कर उनकी संख्या वृद्धि में सहायक होते हैं, जिसे मांसाहारी जीवों के लिए भी प्रचुर आहार उपलब्ध हो जाता है, हो पाता है। जंतुओं की विभिन्न किस्में वन के पुनर्जन्म एवं वृद्धि में सहायक होती है। अपघटक वन में उगने वाले पादपों के लिए पोषक तत्वों की आपूर्ति बनाए रखने में सहायक होते हैं। इस प्रकार वन एक गतिक सजीव इकाई है जो जीव, जीवन तथा जीवन क्षमता से भरपूर है। मतलब ये वन जो होता है, वन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वन क्या करता है, देखिए यहाँ पे दिया गया है, वन शाकाहारी जीवों के लिए भोजन का एक बहुत बड़ा स्रोत है। जीव जंतुओं के वन जीव जंतुओं को आश्रय भी प्रदान करता है, यानी कि रहने का भी जगह देता है, भोजन भी देता है। तो इस तरह से जब शाकाहारी जीव जीवित रहेंगे और बढ़ेंगे, धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे, तो इससे मांसाहारी जीवों को भी बहुत फ़ायदा होगा। उनको भोजन की कमी नहीं होगी, क्योंकि मांसाहारी जीव क्या करते हैं, शाकाहारी जीवों को ही खाते हैं। आपने यहाँ पे देखा अभी खाद्य श्रृंखला में, देखिए ये मेढक कीट पतंग खाता है और ये कीट पतंग पौधों को खाता है। तो इसी तरह से तो जब पौधा रहेगा तभी कीट पतंग पौधों को खा पाएगा, और जब कीट पतंग रहेगा तभी तो मेढक कीट पतंगों को खा पाएगा। तो इसी तरह जब मेढक रहेगा तभी तो सांप मेढकों को खाएगा। तो इस तरह से ये पेड़ पौधे जो होते हैं, वन जो होते हैं, सभी जीव जंतुओं के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और खाद्य श्रृंखला को भी पूरा करते हैं और वायुमंडल में ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन भी बनाए रखने में बहुत सहायक होते हैं। आगे है, वर्षा वन में वृक्षों की पत्तियों, तनों, लता एवं वितानों से होकर फुहारों के भौम जल रूप में पृथ्वी पर आता है और अंतःस्रावित होकर भौम जल स्तर की वृद्धि करता है।
वर्षा जल जो होता है वृक्ष की पत्तियों, तनों, लताओं पर गिरता है, ठीक है, और उससे गिर के क्या होता है, पृथ्वी के अंदर सोख जाता है, मतलब पृथ्वी वर्षा जल को सोख लेती है, जिससे कि भौम जल स्तर में वृद्धि होती है, यानी कि भूमि के अंदर जो जल है उसके लेवल यानी कि उसके स्तर में वृद्धि होती है। वन भू अपरदन को रोकता है। भू अपरदन क्या होता है? भूमि का कटना, भूमि जो कटता है यानी धरती जो कटता है उसको हम कहते हैं भू अपरदन। वन भू अपरदन को रोकता है, वन भू अपरदन को रोकता है, क्योंकि वनों में बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं, बड़े बड़े पेड़ होते हैं जो कि मिट्टी को एकदम जकड़ के रखते हैं। तो इस तरह से वन भू अपरदन को रोकता है, यानी मिट्टी को कटने से रोकता है और भूमि की उर्वरा शक्ति को बनाए रखता है। उर्वरा शक्ति मतलब क्या होता है? जैसे देखिए, आपने सुना होगा बंजर भूमि के बारे में, बंजर भूमि के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। कई सारी भूमि, कई सारे जगह ऐसे होते हैं जहाँ की जहाँ पर आप फसल लगाएंगे भी तो वहाँ पे नहीं उगेगा, तो वैसा भूमि बंजर भूमि कहलाता है, ठीक है। वहाँ पे कोई भी फसल, कोई भी फल फूल उगेगा ही नहीं, तो वो बंजर भूमि होता है। उर्वरा शक्ति क्या होता है? मतलब जहाँ पे आप जिस भूमि पे कोई भी फसल या कोई फल फूल कुछ भी लगाते हैं तो वो बहुत अच्छे से बढ़ता है, तो इसका मतलब है कि वो भूमि, उसमें, उस भूमि में उर्वरा शक्ति है, ठीक है। नदियों को जल भी वनों से ही मिलता है। वन रहेगा तभी तो वर्षा होगी और तभी जल मिलेगा। नदियों को जल की आपूर्ति होती है तथा बाढ़ से हमारी रक्षा भी होती है। तो वन हम सब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जनसंख्या दबाव के कारण खेती, कारखानों एवं आबादी से बसने के लिए वनों को जिस प्रकार तेजी से काटा जा रहा है, इससे मानव सभ्यता एवं अन्य जीवों के अस्तित्व के लिए खतरा उत्पन्न हो गया है। यह एक सोचनीय विषय है कि वन लुप्त हो जाए तो क्या होगा। जनसंख्या बढ़ने के कारण, कारखाने बढ़ने के कारण बहुत ज़्यादा वन काटे जा रहे हैं। अगर इसी तरह से वनों को काटा जाने लगा और वन अगर पूरी तरह से समाप्त हो गया तो पूरे मनुष्य जाति को, सिर्फ मनुष्यों को ही नहीं, पशु पक्षियों सबको बहुत भारी नुकसान होगा और उनके लिए जीना भी दूभर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे अब कुछ शब्द दिया गया है, इसका इंग्लिश मीनिंग दिया गया है। मैं बार-बार आप लोगों को कहती हूँ कि इसका जो इंग्लिश मीनिंग रहता है इसको आप लोग याद कर लिया कीजिए, ये आगे आपको बहुत काम आने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आगे है कि हमने इस चैप्टर से क्या-क्या सीखा है। तो हमने क्या सीखा? जल के बिना जीवन संभव नहीं है। जल की तीन अवस्थाएं होती है, बर्फ, जल, वाष्प। यानी कि ठोस, बर्फ क्या हो गया ठोस, जल क्या हो गया द्रव, वाष्प क्या हो गया गैस। तो ठोस, द्रव और गैस। जल चक्र द्वारा जल की आपूर्ति बनी रहती है, फिर भी उपयोग के लिए जल की कमी है। ये भी हमने पढ़ा है पिछले वीडियो में, ये सारा चीज़ हमने पढ़ा है कि जल चक्र के द्वारा जल की आपूर्ति होती रहती है, मतलब पुनःपूर्ति होती रहती है, लेकिन फिर भी जल की कमी है। तो ये सब किस लिए हो रहा है? ये सब औद्योगिकरण, जनसंख्या की वृद्धि के कारण और कारखानों के बढ़ने के कारण ये सब हो रहा है, मतलब जल की कमी हो रही है। यहाँ पे दिया गया है उद्योगों की तेजी से वृद्धि, बढ़ती जनसंख्या, सिंचाई की बढ़ती आवश्यकताएं और कुप्रबंधन जल की कमी के मुख्य कारण हैं। समय की मांग है कि हम सभी जल का उपयोग मितव्ययता से करें। मितव्ययता मतलब कम खर्च के साथ करें। हम सभी को जल का उपयोग कम करना चाहिए, मतलब अच्छे से, जिससे कि जल की बर्बादी ना हो। वनों से हमें अनेक उत्पाद मिलते हैं। वनों में वनस्पतियों की विभिन्न परतें जंतुओं, पक्षियों एवं जीवों को भोजन तथा आश्रय प्रदान करते हैं। वनों में विभिन्न घटक एक दूसरे पर निर्भर हैं। वन में मृदा, जल, वायु और सजीवों के बीच परस्पर क्रिया होती है। वन मृदा अपरदन से बचाती है। मृदा वनों की वृद्धि करने और पुनर्जनन में सहायक होती है। मृदा का मतलब क्या होता है? मिट्टी। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, सत्य और असत्य के बारे में दिया गया है। इसे पहले से ही टिक लगा हुआ है। चलिए हम लोग कॉपी में मैंने यहाँ पे लिख लिया है, तो हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे, ठीक है। सारा क्वेश्चन हम लोग इसी में सॉल्व करेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, वर्षा जल का चरम स्रोत है। वर्षा जल का चरम स्रोत है, तो हाँ ये सत्य होगा। सत्य कैसे है? देखिए, हम जो पानी पीते हैं, जो पानी हम उपयोग करते हैं, जो सभी जीव जंतु पानी का उपयोग करते हैं, वो सब कहाँ से आता है? तो वो आता है वर्षा जल से। वर्षा नहीं होगी तो भूमि के अंदर जल रिस रिस कर नहीं जाएगा, तो भूमि के अंदर जल का परत नहीं बनेगा, मतलब भौम जल स्तर बहुत नीचे हो जाएगा वर्षा की कमी के कारण। तो वर्षा जल का चरम स्रोत है, ये कथन सत्य है। ये कथन क्या है? सत्य है। क्योंकि समुद्र और महासागरों का जल पीने लायक नहीं होता है और ना ही उपयोग करने के लायक होता है। तो जो जल हम उपयोग करते हैं, जो सभी जल जीव जंतु पीते हैं, उपयोग करते हैं, वो जल हमें वर्षा के जल से ही प्राप्त होता है। तो इसीलिए वर्षा जल का चरम स्रोत है। दूसरा है, नदियों का जल खेतों में सिंचाई का एकमात्र साधन है। तो ये कथन क्या हो जाएगा? असत्य हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सिर्फ नदी ही नहीं है जिससे हम खेतों की सिंचाई कर सकते हैं, नलकूप हैं, बूंद सिंचाई व्यवस्था है, तो इन सबसे भी हम खेतों की सिंचाई कर सकते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि नदी ही एकमात्र ऐसा स्रोत है जो जिसे हम खेतों में सिंचाई कर सकते हैं, तो इसीलिए ये कथन असत्य हो जाएगा। तीसरा है, जल की कमी की समस्या का सामना केवल ग्रामीण क्षेत्रों के निवासी करते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ग्रामीण क्षेत्रों से ज़्यादा तो शहरों में पानी की कमी होती है। शहरों में क्या होता है, आपने देखा होगा टीवी में, या फिर जो लोग शहर में रहते होंगे वो खुद जानते होंगे कि शहरों में कितनी कमी होती है जल की। लाइन लगना पड़ता है जल के लिए, पानी के लिए लाइन लगना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि जल की कमी सिर्फ ग्रामीण क्षेत्रों में ही होती है, ग्रामीण क्षेत्रों में भी होती है और शहरी क्षेत्रों में भी होती है। तो इसीलिए ये वाला कथन असत्य हो जाएगा।
अब नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है भौम जल प्राप्त करने के लिए डैश और डैश का उपयोग किया जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, भौम जल प्राप्त करने के लिए डैश और डैश का उपयोग किया जाता है। तो भौम जल यानी कि भूमि के अंदर से जल प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं, ट्यूबवेल का उपयोग करते हैं, हैंड पंप का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्यूबवेल और हैंड पंप। दूसरा है जल की तीन अवस्थाएं डैश और डैश है। तो जल की तीन अवस्थाएं कौन कौन सी है? जल की तीन अवस्थाएं हैं। यहाँ पे देखिए हम क्या लिख सकते हैं, ठोस, द्रव, गैस भी लिख सकते हैं, या फिर बर्फ, जल। ठोस, द्रव, गैस ही लिखेंगे तो ठीक रहेगा, ठीक है। बर्फ, जल, वाष्प की जगह पे हम ठोस, द्रव, गैस लिखेंगे, ठीक है। ठोस, द्रव, ठोस, द्रव, आप इसको हटा के ये लिख दीजिएगा, ठीक है। ठोस, द्रव और गैस। जल की तीन अवस्थाएं ठोस, द्रव और गैस है। तीसरा है भूमि का जल धारण करने वाली परत डैश कहलाती है। तो भूमि का जल धारण करने वाली परत क्या कहलाती है? भौम जल स्तर। भौम जल स्तर कहलाती है। नेक्स्ट है वन से हमें डैश और डैश का लाभ होता है। तो वन से हमें क्या प्राप्त होता है? वन से हमें तो वैसे बहुत सारी चीज़ें मिलती है, मसाला, फल, फूल, इमारती लकड़ियाँ, औषधीय पौधे, सब कुछ हमें मिलता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इमारती, इमारती लकड़ी, और इसमें हम फल फूल भी लिख सकते हैं, औषधीय पौधे भी लिख सकते हैं, औषधीय पौधे। औषधीय पौधे मतलब जिससे कि दवाई बनाई जाती है। इमारती लकड़ी का मतलब हो गया जिससे कि फर्नीचर वगैरह बनाया जाता है, उसी को हम कहते हैं इमारती लकड़ी। नेक्स्ट सेंटेंस है वन में क्षयवान पत्तियों और जंतु डैश को समृद्ध करते हैं। तो इसमें हम लिखेंगे मिट्टी, मिट्टी या मृदा, मिट्टी या मृदा। वन में जो क्षयवान पत्ती होती है मतलब सड़ा गला हुआ जो पत्ती होता है और जंतु होता है, तो वो किसको समृद्ध करता है? तो उससे मतलब फ़ायदा किसको होता है? जो क्षयवान पत्ती मतलब जो पत्ती सड़ गल जाता है और जो जंतु मर के सड़ गल जाता है, तो उससे किसको फ़ायदा होता है? तो वो मिट्टी को समृद्ध करता है, तभी तो मिट्टी में पोषण होता है, तभी वो पेड़ों को पोषण देता है, पेड़ पौधों को पोषण देता है। तो इसका आंसर हो गया मिट्टी। वन में क्षयवान पत्तियों और जंतु डैश को समृद्ध करते हैं, तो मिट्टी को समृद्ध करते हैं। लास्ट है सूक्ष्म जीवों द्वारा मृत पादपों पर क्रिया से डैश बनता है। तो हम लिखेंगे क्या? ह्यूमस, ह्यूमस। सूक्ष्म जीवों द्वारा मृत पेड़ पौधों पर क्रिया से ह्यूमस बनता है। चलिए अब क्वेश्चन है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तो ये सारा क्वेश्चन हम लोग देखें। थर्ड नंबर में है, समझाइए कि भौम जल की पुनः पूर्ति किस प्रकार होती है। भौम जल की पुनः पूर्ति किस तरह से होती है? भूमि के नीचे जो जल रहता है उसकी पुनः पूर्ति किस तरह से होती है? आंसर है इसका, वर्षा का जल मिट्टी से रिसकर भूमि के नीचे खाली जगहों तथा चट्टानों के ऊपर तथा दरारों में भर जाता है। इस तरह भौम जल की पुनः पूर्ति होती है। तो भौम जल की पुनः पूर्ति वर्षा के जल से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौम जल स्तर, भौम जल स्तर के नीचे गिरने के लिए उत्तरदायी कारकों को समझाएं। मतलब ऐसा कौन सा कारण है जिससे कि भौम जल स्तर नीचे गिर जाता है? तो इसका आंसर देखिए, कम वर्षा या वर्षा के जल के रिसाव के लिए उपलब्ध भूमि की कमी से भौम जल स्तर में गिरावट आती है। जनसंख्या वृद्धि, औद्योगिकरण, कृषि, वनारोपण आदि भी भौम जल स्तर के नीचे गिरने के लिए उत्तरदायी कारक हैं। साथ ही पृथ्वी की आंतरिक संरचना में परिवर्तन भी भौम जल स्तर को, भौम जल स्तर को प्रभावित करता है। तो ये सारा आंसर आपको इसी चैप्टर में मिल जाएगा। मैंने पिछले वीडियो में पढ़ाया था, ठीक है, हम सब ने पिछले वीडियो में इसको पढ़ा था। यहाँ पे हमने पढ़ा था, देखिए भौम जल स्तर का गिरना यहाँ पे दिया गया है, इसी को हमने इसके आंसर में लिखा है, ठीक है, इसी पैराग्राफ को हमने यहाँ पे इसके आंसर में लिखा है। यही सारा चीज़ इसमें दिया गया है कि भौम जल स्तर के नीचे गिरने का कारण क्या है। तो यहाँ पे कारण ही पूछ रहा था तो इसी को हमने लिखा है। तो सारा क्वेश्चन का आंसर आपको इसी बुक में, इसी चैप्टर में मिल जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कम से कम जल का उपयोग करते हुए बगीचे लगाने तथा रख रखाव के लिए क्या कदम उठाएंगे? इसका आंसर होगा, खेतों की सिंचाई के लिए जल का कम खर्च यानी ड्रिप बूंद सिंचाई के द्वारा कर सकते हैं। जल का कम खर्च हम किससे कर सकते हैं? ड्रिप बूंद सिंचाई के द्वारा। इससे क्या होता है, पानी सीधे पौधों की जड़ों में जाता है, जिससे कि पानी खर्च नहीं होता, मतलब पानी कम खर्च होता है और बर्बाद नहीं होता है। इस विधि में कम व्यास के पाइपों से जल पौधों की जड़ों तक पहुंचाया जाता है, जिससे जल का जल कम बर्बाद होता है। इसी तरह नलकूपों के जल को पाइपों द्वारा खेतों में ले जाकर स्प्रिंकलर से सिंचाई करने पर भी जल की खपत कम होती है। तो इन सभी तरीकों से हम जल का मितव्ययता कर सकते हैं, यानी कि जल का कम खर्च कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, ऐसे सात उत्पादों के नाम बताएं जो हम वनों से प्राप्त करते हैं।
इसका आंसर होगा ईंधन लकड़ी। ईंधन लकड़ी का मतलब हो गया जो जिस लकड़ी को हम खाना बनाने के लिए, जलाने के लिए यूज करते हैं, उसको हम ईंधन लकड़ी कहते हैं। औषधीय पौधे, ये एक हो गया, ये दूसरा औषधीय पौधे। इमारती लकड़ी जिससे कि फर्नीचर बनता है, फल फूल, मसाले, बांस, रेशम आदि। तो इसका आंसर हो गया। सेवन नंबर में है वनों में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता है, क्यों, समझाइए। तो इसका आंसर देखिए, वन कई तरह के जीव जंतुओं का आवास है। वन में कई तरह के जीव जंतु रहते हैं। वन में अनेक खास श्रृंखलाएं पाई जाती है। सभी में परस्पर संबंध होते हैं और सभी एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। आश्रित का मतलब तो आप समझते ही होंगे। वनों में मरे हुए जीव भी सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित होकर ह्यूमस में बदल जाता है, जो पौधों के पोषण में सहायता करता है। इस तरह वनों में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि वन में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे मरे हुए जीव जंतु और सड़ी गली पत्तियाँ जो होती है वो भी सड़ गल के क्या बनाता है, ह्यूमस बनाता है। तो जो पेड़ पौधों के लिए लाभदायक होता है, जो पेड़ पौधों को पोषण देता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि वन में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता है। एट नंबर का क्वेश्चन है, अपघटक किसे कहते हैं, ये वन एवं जीवों की वृद्धि में किस प्रकार सहायक है। इसका आंसर है वे सूक्ष्म जीव जो मृत जानवरों और पौधों को सड़ाकर ह्यूमस बनाने में सहायता करते हैं, ये सूक्ष्म जीव अपघटक कहलाते हैं। अपघटक मिट्टी में आवश्यक पोषक संतुलन बनाए रखने में मदद करता है। ह्यूमस पौधों के पोषण में सहायक होते हैं, जिससे खाद्य श्रृंखला भी पूरी होती है। ठीक है, तो ये सब हमने पहले ही पढ़ लिया, हमें बस इसका आंसर देखना था। आई होप आपको सारा आंसर अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट देखिए, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन, ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखने में वन का योगदान समझाइए। ये वाला जो मैंने यहाँ पे साइकिल बनाया है, ये जो चक्र बनाया है, ये पहले भी आपने देखा है, ठीक है, इसी वीडियो में पहले आपने देखा है, मैंने आपको बताया था। पेड़ पौधे जो होते हैं वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ठीक है, और वही ऑक्सीजन जीव जंतु लेते हैं सांस के रूप में। फिर जीव जंतु कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जो कि पेड़ पौधे लेते हैं। तो ऑक्सीजन को हम क्या कहते हैं, ओ टू, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं सी ओ टू। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। इसका आंसर देखिए, पेड़ पौधे हरे रंग के होते हैं। हरे पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं और इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन छोड़ते हैं। यही ऑक्सीजन जीव जंतु सांस के रूप में लेते हैं। प्रकाश संश्लेषण के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सूर्य की रोशनी में होती है, मतलब सूर्य के प्रकाश की सहायता से पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो इसी को हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। और इसी क्रिया के दौरान पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। वो ऑक्सीजन जीव जंतुओं के द्वारा सांस के रूप में लिया जाता है। अब है श्वसन के दौरान जीव जंतु ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इस तरह वायुमंडल में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बना रहता है।
तो ये चक्र जो है हमेशा चलते रहता है, इसीलिए वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है। तो दोस्तों ये था हमारा question number nine. Question number nine भी कंप्लीट हो गया है और इस तरह से हमने ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। ये पूरा चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, क्वेश्चन नंबर नाइन तक हमने सारा क्वेश्चन बना लिया है। तो ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है जंतुओं में पोषण। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।